नमस्ते विद्यार्थे मित्रों, हूँ चेतना पुरोहित विद्याराज ग्लोबल स्कूल वते आपनों हार्दिक स्वागत करूचू धोरण साथ विश्य हिंदी पाठ त्रों कुट्टे की वफादारी पूराने जमाने में व्यापार का सामन लाने ले जाने का काम बंजारा करते थे एक बंजारा था वह अपने उटो पर गाओं का माल सामन लाद कर सहरों में ले जाता था और वहां से मिस्री, गूर, मसाले आदी भरकर गाओं तक ले आता था लाखो का व्यापर था उसका इसलिए लोग उसे लाखा बंजारा कहते थे लाखा के पास एक सुन्दर कुता था कुता बड़ा वफादर था राद को वह बंजारे के पड़ाव की रखवाली करता था अगर चोर लुटेरे पड़ाव की तरफ आते दिखाई देते थे तो कुता पहुंक पहुंक कर उन्हें दूर भगा ले जाता था बंजारा अपने कुते की वफादरी से बहुत खुस था एक बार बंजारा व्यापार में मार खा गया और रुपियों की जरुरत आपड़ी वह राधनपुर के एक सेठ के पास पहुंचा उसने अपनी बात बताई सेठ ने कहा रुपिय तो मैं दूंगा मगर उसके बदले में तुम क्या गिर्वी रखोगे लाखा बोला सेठ जी मेरे पास फूटी कोडी भी नहीं है मैंने व्यापार में सब कुछ खो दिया है मेरी जबान पर विश्वास रखे और मुझे रुपिय दे दिजिये मैं आप की पूरी रकम सुध समेट एक साल में ही चुका दूंगा सेठ बोला कोई बात नहीं तुम्हारे पास यह कुता है तुम तुम इसे ही जमानत के रुप में दे दो जब तुम सारे रुपिय लोटा दोगे तब मैं भी कुता तुम्हारे वापस कर दूंगा बंजारे को में मगर कोई चारा नहीं था रुपिय लेकर वह चला गया कुछ दिन बिते एक बार सेठ ने यहां चोरी हुई कुते ने चोरो का पिछा किया दूर जंगल में जाकर चोरो ने सारा माल सामान जमिन में गाड दिया और वहां से नोदो ग्यारा हो गए कुता वहां भूंक कर सेठ को बताने लगा कि लुटेरे आपकी दुकान को तोड कर माल उठा ले गए है सेठ ने तो हका बका ही रह गए कुता सेठ की धोती पकड कर आगे खिचने लगा सेठ कुते के पिछे पिछे चलने लगे जहां चोरो ने माल चिपाया था वहां जाकर कुता अपने पैरो से मिटी खोदने लगा थोड़ा ही खोदने पर सब सामान निकल आया सेठ की खुशी का कोई पार नहीं था वह कुत्ते को प्रेम से थपत पाने लगे कुत्ते की वफादारी पर वह मुग्द हो गया घर जाकर उसने एक चिठी लिखकर कुत्ते के गले में लगा दी कुत्ते भाई जाओ तुम अपने मालिक लाखा बंचारा के पास तुम मुग्त हो कुत्ता खुश हो गया और अपने मालिक से मिलने के लिए जल्दी जल्दी भागने लगा इधर लाखा ने भी व्यापार्मीन खुब रुपया कमाया वह सेट को उसकी रकम वापस करने के लिए उसी रास्ते से आ रहा था उसने दूर से अपने कुत्ते को अपनी ओर आते हुए देखा वह नाराज हो गया सोचने लगा कि कुत्ते ने मेरी जबान काट ली है उसने बेवफाई की है अब मैं सेट को क्या मूँ दिखाऊंगा उसने आओ देखा न ताओ बस कुत्ते के माथे पर लाठी का प्रहार कर दिया कुत्ता बेहुस होकर गीर पड़ा लाठा ने देखा कि कुत्ते के गले में एक चिठी बंधी है उसने इसे खोलकर पड़ा लाठा तुम्हारे कुत्ते ने मुझे सुद समेत रुपिये लोटा दिये है और तह कुत्ते को मैं मुक्त करता हूँ उसने मेरे घर चोरी किये गए माल सामान को वापस दिलवा दिया है खुस होकर मैंने सयम इसे मुक्त किया है लाठा तो चकित हो गया वह चिल्लाने लगा हाई यह मैंने क्या कर दिया हाई यह मैंने क्या कर दिया वह कुत्ते के सव को अपनी गोद में लेकर फुट फुट कर रोने लगा लेकिन अब पस्ताय ओत क्या जब चीडिया चुग गई खेत उसने उस वफादार कुत्ते की समाधी बनवाई जो आज भी पाटन जिल्ले के रांधनपूर के तालाप के किनारे पर खड़ी है और उस कुत्ते की वफादारी की कथा संसार को सुना रही है नमस्क्रे विद्यार्थी मित्रो करते हैं